ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है गुड लक टिप्स में। पंडित जी, ब्लड प्रेशर खत्म करने के ज्योतिषी उपाय जो हैं, जो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं लोगों के लिए, बहुत उपयोगी हैं, वो महत्वपूर्ण उपाय आपसे जानना चाहेंगे।
अभी मैंने आपको ब्लड प्रेशर को जड़ से खत्म करने वाला एक दुर्लभ मंत्र प्रयोग बताया। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ब्लड प्रेशर जैसी बीमारी को दूर करने के कुछ ज्योतिषी उपाय, सरल रेमेडीज, सिंपल उपाय, जिनको अपनाकर आप अपनी ब्लड प्रेशर जैसी बीमारी को कंट्रोल में रख सकते हैं। अगर आपके परिवार में कोई भी सदस्य हृदय रोग से पीड़ित है या ब्लड प्रेशर जैसी बीमारी से पीड़ित है और लगातार मेडिसिन लेने के बावजूद भी उसको स्वास्थ्य लाभ नहीं हो पा रहा है, तो किसी भी रविवार से आरंभ करके लगातार तीन दिन तक गेहूं के आटे का एक पेड़ा बनाना है। गेहूं के आटे का एक पेड़ा बनाना है और एक कलश पानी या लोटा पानी जो भी पीड़ित या बीमार व्यक्ति है उसके सिर के ऊपर से उसको उबार कर जल का जो कलश, पानी का लोटा और आटे का पेड़ा, तो जल को और उसको उसके सिर के ऊपर से उतार करके जल को तो किसी शुद्ध पौधा हो, अशोक का हो, आम का हो, वहां पर डाल दीजिए और वो जो पेड़ा है वो गौ माता को खिला दीजिए। अवश्य ही तीन दिनों के अंदर जो भी बीमार व्यक्ति है वो अपने आप को स्वस्थ महसूस करने लगेगा। घर का उपाय आजमा के देखिएगा, बहुत फायदा होता है। अमावस्या के दिन प्रातःकाल मेहंदी का दीपक पानी मिलाकर बनाएं। जैसे अपन आटे का दीपक बनाते हैं वैसे मेहंदी का दीपक बनाना है। उस दीपक को चौमुखा बनाने का प्रयास कीजिएगा। तेल का दीपक बनाना है, मेहंदी का चौमुखा। उसमें सात उड़द के दाने, थोड़ा सा सिंदूर और थोड़ा सा दही डालकर एक नींबू को काट दीजिए, दो फांक कर दीजिए उसके, वो भी उसमें डाल दीजिए। अब अपने सामने शिवजी की या भैरव जी के चित्र को रखकर उनका पूजन कर ले और उस दीपक को जला दीजिए। जलाने के पश्चात में महामृत्युंजय मंत्र त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्, या ओम जुम सा ओम जुम सा ओम जुम सा, या बटुक भैरव स्तोत्र का पाठ करके रोग शोक दूर करने की भगवान से प्रार्थना करके घर की जो दक्षिण दिशा की ओर दूर कहीं कोई सूखा कुआं हो वहां पर जाके उसको छोड़ के आ जाए।
पीछे मुड़कर नहीं देखना है। और उस दिन जिस दिन ये प्रयोग करें, एक ब्राह्मण को और उसकी पत्नी को भोजन अवश्य करा दीजिएगा, वस्त्र इत्यादि का दान भी कर दीजिएगा और कुछ दिनों तक पक्षियों को, पशुओं को, रोगियों की सेवा करें, दान पुण्य करते रहे। जो इंसान वेंटिलेटर पे हो, लास्ट मोमेंट पे चल रहा हो, अगर वो उपाय करे तो वो भी इस उपाय से स्वस्थ हो सकता है। डॉक्टर कहे कि ना भाई अब कोई दम नहीं बचा है, तो आप ये उपाय कर दीजिए। वहीं यदि कोई बहुत ज्यादा गंभीर रूप से व्यक्ति बीमार हो, जीवन मरण का प्रश्न बना हो, डॉक्टर ने हाथ खड़े कर दिए हो, तो जौ का सवा सवा पाव समझ लीजिए आटा ले लीजिए, उसमें साबुत काले तिल मिलाकर उसकी रोटी पका लीजिए, गूंद के रोटी पका लीजिए, अच्छी तरीके से रोटी सिक जाए, ध्यान रहे कच्ची न रहे। फिर उस सिकी हुई रोटी के ऊपर थोड़ा सा तिल्ली का तेल और गुड़ डालकर उसका पेड़ा बना दीजिए और एक तरफ रख दीजिए। फिर उस रोटी को बीमार व्यक्ति के ऊपर से सात बार वार करके किसी भैंसे को खिलाना है, भैंस को नहीं भैंसे को खिलाना है। कोई पीछे मुड़कर नहीं देखना है, कोई आवाज नहीं लगाना है। भैंसा कहाँ मिलेगा इसका पता आपको पहले से मालूम करके रखना है। भैंस को रोटी नहीं खिलानी, भैंसे को खिलानी है, वही श्रेष्ठ मानी जाती है। शनिवार मंगलवार के दिन ये काम करें, बहुत फायदा होगा। पीपल के वृक्ष को बारह बजे से पहले पहले जल में थोड़ा दूध मिलाकर सींचे और शाम को तेल का दीपक लगाए और अगरबत्ती जलाए। ऐसा किसी भी वार से शुरू करके सात दिन तक करें, बीमार व्यक्ति को आराम मिलना प्रारंभ हो जाएगा। रोज सुबह लोटे अथवा गिलास में रखा हुआ पानी पिए। इसके साथ ही दिन भर भी जल पीने के उपरांत अपने लोटे या खाली गिलास को उल्टा करके रखें। रोगों से लड़ने की क्षमता डेवलप हो जाती है, ताकत मिल जाती है। अगला उपाय, हृदय के रोगों और ब्लड प्रेशर के रोगों से मुक्ति के लिए रुद्राक्ष का प्रयोग किया जा सकता है। इस प्रयोग को करने के लिए पंचमुखी, सप्तमुखी, ग्यारहमुखी रुद्राक्ष लेकर गंगा जल छिड़क कर पवित्र करें। सोमवार को शिव मंदिर में रखें और भगवान शिव का ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए दूध अर्पण करें। रुद्राक्ष को किसी काले रंग के धागे में पिरोकर उसे गले में धारण कर लें। जो व्यक्ति किसी हृदय रोग या ब्लड प्रेशर का शिकार है उसके गले में डाल दें। हृदय रोग से छुटकारा पाने के उपाय में बहुत ही कारगर साबित होता है। अगर आप बीमारी, गृह कलेश, धन हानि से मुक्ति चाहते हैं तो चांदनी रात में पूर्णिमा को खीर पकाकर पितरों को भोजन अर्पण करें। उसके पश्चात थोड़ी सी खीर काले रंग के कुत्तों को खिलाएं। अगर आप किसी भी रोग से मुक्ति प्राप्त करना चाहते हैं तो हर दिन अपने भोजन से चौथाई भाग किसी कुत्ते या गाय को खिलाएं।
रोग से मुक्ति के लिए हर शनिवार मंगलवार को इमरती लेकर खुद के ऊपर से वार करके कुत्ते को खिला दीजिए। ये रोगों से छुटकारा पाने वाले के उपाय हैं। सात सप्ताह लगातार करने से आपको बीमारी से मुक्ति मिल सकती है। रोग मुक्ति के उपाय में आप इस आसान से प्रयोग को भी कर सकते हैं। इसके लिए आप करना क्या है, गोबर का जो कंडा होता है और लकड़ी को जलाकर राख बना ले, उस राख को मिला ले और गूंथ कर एक गोली बना ले। अब उसमें एक सिक्का और एक कील गाड़ दे और उस गोले के ऊपर काजल और रोली का प्रयोग करते हुए सात निशान बनाइए। इस प्रकार बने गोले को कंडा लेकर उस पर रखें और बीमार व्यक्ति के शरीर के ऊपर से सात बार घुमाकर किसी चौराहे पर रखकर आ जाए, छुट्टी मिल जाएगी बीमारी से। अगर रोगों से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना है, सवा दो किलो बाजरा लेकर उसे शनिवार को दोपहर में पकाइए। पकाते हुए इसके अंदर आप थोड़ा सा गुड़ भी डाल दीजिए। किसी मिट्टी की हांडी में भर के रख दे। शाम होने पर उस हांडी को रोगी के बॉडी के ऊपर पे बाएं से दाएं की तरफ घुमाना है, फिर चौराहे पर जाकर उस हांडी को रख के आ जाए। पीछे मुड़ के मत देखिएगा, किसी से बात मत कीजिएगा, बीमारी से मुक्ति मिलेगी। अगर किसी भी रोगी को रोग नहीं छोड़ रहा है तो रोगों से छुटकारा पाने के उपाय के अंतर्गत आज सरसों का तेल गर्म करें, उसके बाद उसके भीतर चमड़े का एक टुकड़ा डाल दें और दोबारा गर्म करें, उसके भीतर एक फिटकरी, नींबू, लाल रंग के कांच की चूड़ी और कील डाल दें। इस तेल को किसी मिट्टी के पात्र में इकट्ठा कर लें। रोगी के शरीर के ऊपर से उतारा करके सुनसान जगह पर जाकर उसको छोड़े आए। यह प्रयोग रोगी को ठीक करने में बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता है। अगर आपके घर में किसी व्यक्ति का रोग बहुत प्रयास करने के बाद भी दूर नहीं हो रहा हो तो एक और सरल उपाय है, वजन की मात्रा में गेहूं लेकर उसे किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दे दें। रविवार को करें, रोग से मुक्ति मिलेगी। वहीं दूसरा एक और उपाय, अगर व्यक्ति बहुत ज्यादा बीमार हो, वजन के बराबर गुड़ का दान गौशाला में करें। रोगी को ध्यान रखें, हमेशा घर के अंदर सोते समय दक्षिण दिशा की ओर सिर कर सोना चाहिए, उत्तर की ओर सिर नहीं करना है। खाना खाते समय उत्तर की तरफ मुख करके खाना खाए, पूर्व की तरफ मुख करके खाना खाए। और इसके अलावा मेडिसिन, दवाई, औषधियां आपको हमेशा उत्तर पूर्व कोने में रखनी है, दक्षिण पश्चिम कोने में नहीं रखनी है। ये सरल सी जो सिंपल वास्तु रेमेडीज होती हैं, ये भी आपकी नेगेटिविटी को दूर करने में असरदार होती हैं। जब भी आपके घर में कोई व्यक्ति बीमार होता है तो आपको उस बीमारी को दूर करने के लिए हर आ, संभव प्रयास करने चाहिए, योगा करना चाहिए, प्राणायाम करना चाहिए। और दोस्तों एक मिनट आपका और लेऊंगा, आज एक बहुत बड़ी बात और एक बहुत अच्छी बात बताना चाहता हूं। यदि आपका कोई रिलेटिव, आपका कोई दोस्त अगर आपका कोई रिलेटिव, आपका कोई दोस्त हॉस्पिटलाइज है तो आप उससे मिलने जरूर चले जाइए, क्योंकि हॉस्पिटल आपको पुकार रहा है, वो आपको फोन कर रहा है कि मिलने आओ तो चले जाइए, क्योंकि हॉस्पिटल पुकार रहा है। अभी आप मिलने चले जाएंगे ज्यादा अच्छा है, नहीं तो किसी रूप में आप हॉस्पिटलाइज हो जाएंगे। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिए। अगर खुद को हॉस्पिटलाइज होने से बचाना चाहते हैं तो यदि कोई मिलने बुलाता है हॉस्पिटल तो मिलने चले जाइए, आपको हॉस्पिटलाइज होने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सरल सी रेमेडीज मैंने आज आपको बताने का प्रयास किया है। एक दुर्लभ और एक चमत्कारिक मंत्र मैंने आज आपको बताया है, जिसके प्रयोग मात्र से आप ब्लड प्रेशर जैसी लाइलाज बीमारी को दूर कर सकते हैं। आप स्वयं डॉक्टर बन सकते हैं। अपने ध्यान रखिए, योगा प्राणायाम को अपने जीवन का हिस्सा बनाइए किसी भी बीमारी को दूर करने के लिए। जय श्री कृष्ण।
तो दर्शकों, उम्मीद करते हैं कि आज बहुत कुछ जाना होगा आप सभी ने। पंडित जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए और दर्शकों को इतनी महत्वपूर्ण जानकारी देने के लिए।
आप सभी का आज का दिन मंगलमय हो, शुभ। जय श्री कृष्ण, जय माता की, जय श्री हरि।
तो दर्शकों, अगर आपको भी कोई समस्या है जिसका आप समाधान जानना चाहते हैं हमसे, तो आप भी हमें सोमवार से शुक्रवार कॉल कर सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है good luck tips at the rate first India news dot com. आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।